ओम शांति बाप दादा मधुबन। आज की मधुर मुरली तेईस आठ दो हजार तेईस। मीठे बच्चे, जिस माता पिता से तुम्हें बेहद का वर्षा मिलता है, उस माता पिता का हाथ कभी छोड़ना नहीं। पढ़ाई छोड़ी तो छोरा छोरी बन जाएँगे। प्रश्न, खुश नसीब बच्चों का पुरुषार्थ क्या रहता, उनकी निशानी सुनाओ। उत्तर, जो खुश नसीब बच्चे हैं वे देही अभिमानी रहने का पुरुषार्थ करते हैं। जो सुनते हैं उसका औरों को दान देते हैं। वह शंख ध्वनि करने बगैर रह नहीं सकते। धारणा भी तब हो जब दान करे। खुश नसीब बच्चे दिन रात सेवा में फर्स्ट क्लास मेहनत करते हैं। कभी भी धर्मराज से डोंट केयर नहीं रहते। सिर्फ अच्छा अच्छा खाया, अच्छा अच्छा पहना, सर्विस नहीं की। श्रीमत पर नहीं चले तो माया बहुत बुरी गति कर देती है। गीत, भोलेनाथ से निराला और कोई नहीं है। ओम शांति। बिगड़ी को सुधारने वाला तो एक ही है, यह दुनिया नहीं जानती। तुम जानते समझते हो, जो यहाँ बैठे हो तुम्हारे में भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार जानते हैं। बिगड़ी बनाने बनाने वाले शिव बाबा, बिगाड़ने वाली है माया। श्रीमत पर चलने वाले ही बिगड़ते हैं। अब तुम बच्चे जानते हो भोलानाथ शिव को ही कहा जाता है, शंकर को भोलानाथ नहीं कहते। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहले पॉइंट, बच्चों को आद मद अंत का ज्ञान देते हैं, जिसके यह चित्र बने हुए हैं, और कोई ऐसा नहीं समझाते कि यह उल्टा वृक्ष है। दूसरी पॉइंट, परमपिता परमात्मा कितना मीठा बाबा है, परंतु उसकी याद माया भुला देती है। तुम शिव बाबा को याद करने की कोशिश करते हो, लेकिन माया बड़ी जबरदस्त है, वह तुमको याद करने नहीं देगी। तीसरी पॉइंट, अब बाबा तुमको इस रोने की दुनिया से दूर ले जाते हैं, जहाँ इक्कीस जन्म तुम तुमको रोने की दरकार ही नहीं रहती। तुमने तिरसठ जन्म तो रोया है, चौरासी जन्म नहीं कहेंगे। यह भी तुम बच्चे ही जानते हो, भोलानाथ बैठ समझाते हैं। चौथी पॉइंट, भल कोई बच्चे अपने कर्मों अनुसार इतना नहीं भी धारण कर सकते हैं। सभी तो राजा रानी नहीं बनेंगे। अच्छे कर्म किए हैं तो उसका फल आगे जरूर मिलता है।
पांचवी पॉइंट, कर्मों का ऐसा ही हिसाब किताब है जो हम पढ़ते नहीं। यहाँ भी ऐसा है, कोई तो अच्छा पढ़ते हैं, कोई तो पढ़ाई अथवा कॉलेज को ही छोड़ देते हैं। कॉलेज छोड़ा गोया बाप टीचर सदगुरु को छोड़ा, छोड़ने से छोरा बन जाते हैं। छठवीं पॉइंट, यह मनुष्य तो नहीं जानते, यह भी ड्रामा में राज है। तुम जब बहुत दुखी होते हो तब बाप आते हैं। सातवीं पॉइंट, बाबा हम भी पाँच हजार वर्ष पहले आए थे, आपसे वर्षा लिया था। इतने ढेर बच्चे कहते हैं, इसमें अंधश्रद्धा की कोई बात ही नहीं। सभी कहते बाबा हम आपके पोते ब्रह्मा के बच्चे हैं। आठवीं पॉइंट, शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा यह रचना रच रहे हैं। तुम जानते हो हम पाँच हजार वर्ष पहले भी संगम पर थे, अब भी हैं, फिर हम देवता बनेंगे। सतयुग में व कलयुग में कोई ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ नहीं होते, संगम पर ही होते हैं। नवीं पॉइंट, ब्राह्मणों लौकिक ब्राह्मण को खाने का बहुत रहता है, जगह जगह धामा खाते रहते हैं। बच्चों में भी कोई कोई है, अच्छा भोजन न मिले तो आराम न आए, बाबा मम्मा का नाम बदनाम कर देते हैं। दसवीं पॉइंट, ऊंच ते ऊंच बाप ही आकर ऊंच बनाते हैं। कहते हैं बच्चे अब मेरे से सुनो, पुरानी देह का भान छोड़ने का पुरुषार्थ करते रहो। अभी भी तुमको पतियों का पति मिल गया है जो स्वर्ग की बादशाही देते हैं। अच्छा, धारणा के लिए मुख्य सार। पहले पॉइंट, कर्म अकर्म विकर्म की गति को बुद्धि में रख श्रेष्ठ कर्म करने हैं, पढ़ाई कभी नहीं छोड़नी है। दूसरी पॉइंट, ज्ञान दान करने से ही धारणा होगी, इसलिए दान जरूर करना है। कभी भी बाप की आज्ञाओं को को डोंट केयर नहीं करना है। वरदान है आज का, सब व्यर्थ चक्रों से मुक्त रहे, निर्विघ्न सेवा करने वाले अखंड सेवाधारी भव। सेवा तो सब करते हैं, लेकिन जो सेवा करते भी सदा निर्विघ्न रहते हैं उसका बहुत महत्व है। सेवा के बीच में कोई भी प्रकार का विघ्न न आए, वायुमंडल का, संग का, आलस का आदि कोई भी विघ्न आया तो सेवा खंडित हो गई। अखंड सेवाधारी कभी किसी विघ्न में नहीं आ सकते। जरा संकल्प मात्र भी विघ्न न हो, सब व्यर्थ चक्रों से मुक्त रहो, तब सफल और अखंड सेवाधारी ही कहेंगे। स्लोगन है आज का, जो दिल और दिमाग से ऑनेस्ट है वही बाप व परिवार के प्यार के पात्र है। ओम शांति।